हे गाइस वेलकम बैक स्वागत है एक बार फिर से आपका गाड़ी गुरुजी यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, मेरे सामने दो तरह के GPS रखे हैं और एक है मेरे हाथ में। अब देखिए, मैं बहुत सारे GPS का वीडियो बनाता हूँ क्योंकि मैं बहुत सारे GPS को सर्च करता हूँ, देखता हूँ कि भैया ये कौन सा अच्छा है, कौन सा नहीं, क्योंकि विभिन्न प्रकार के, कम से कम मेरे पास बीस तरह के GPS पड़े होंगे अलग अलग तरह के। तो जो GPS मुझको अच्छा लगता है, जिस GPS में मुझे लगता है कि हाँ ये आपके लिए बढ़िया है, उसका मैं वीडियो आपके सामने लेकर आता हूँ। अब देखिए, तीन तरह के GPS हैं, जिसकी जितनी ज़रूरत, जिसकी जितना हिसाब, वो हिसाब से वो GPS सेलेक्ट कर सकता है। अब मैं आपको ये बताता हूँ कि ये GPS कौन सा है और कैसे GPS काम करता है, किस तरह के GPS होते हैं, कैसे इनको लगाया जाता है, ठीक है, वो सारा चीज़ मैं आपको इसमें बता दूँगा। सबसे पहली बात तो ये GPS आपने कई बार देखा होगा, कई तरह से इस इस GPS के बारे में आपको जानकारी मिली होगी। इसको बोलते हैं मैग्नेट GPS, ठीक है। अब ये एक पोर्टेबल GPS होता है, इसकी बैटरी बैकअप काफ़ी ज़्यादा होता है, यानी करीब करीब 20 दिन का, 20 से 25 दिन, कभी-कभी उससे भी ऊपर चला जाता है। तो 25 से 30 दिन का मान लीजिए आप इसमें बैकअप। ये GPS कहीं भी किसी भी गाड़ी में लगाया जा सकता है, जैसे कि आपके पास अनेक प्रकार की गाड़ी हैं, विभिन्न प्रकार की गाड़ी हैं, उसमें ये चीज़ लगाई जाती है। और सबसे बढ़िया इसकी जो मैग्नेटिक पकड़ है ना, वो काफ़ी बढ़िया है। ये देखिए, ये देखिए, मैग्नेटिक पकड़ काफ़ी ज़्यादा है, ये कहीं भी पकड़ जाता है, ऐसे नहीं झटके वटके में हिल जाएगा, हिलने वाला नहीं है। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही कमाल का GPS ये बनाया गया है, ठीक है। मैग्नेट GPS है और <clears throat> देखिए निकला। तो ये GPS आपकी जो गाड़ी है उसको ट्रैक करेगा, लाइव ट्रैकिंग, साथ ही साथ कितनी स्पीड है, ओवर स्पीडिंग तो नहीं है, बहुत सारी चीज़, जितना ऑल इन वन, मतलब जिस जो जो GPS में होता है वो सारा कुछ आपको इस GPS में मिल जाएगा, ठीक है। ये जो GPS है ये आता है SEEWORLD की तरफ से, जिसका नीचे लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, और इनके कई सारे मॉडल हैं। ये तो हो गया आपका मैग्नेट GPS, ठीक है। अब मैग्नेट GPS के अलावा एक और मॉडल इसका आता है, ये देखिए गिर भी गया है और बहुत ही मजबूत है, गिरने के बाद भी नहीं टूटता, मजबूत काफ़ी है। और ये देखिए, ये रख देता हूँ मैं। और अब मैं आपको दिखाता हूँ इसका दूसरा मॉडल जो काफ़ी बढ़िया आपको लगेगा। और ये एकदम मतलब इसमें आपको ज़्यादा झंझट नहीं है, जिन लोगों को ज़्यादा झंझट नहीं पसंद है ना, उनके लिए GPS काफ़ी बढ़िया है, लेकिन इसको हिडन करना बड़ा मुश्किल काम है। तो ये है एक तरह से एक OBD device GPS, ठीक है। OBD device जो लोग नहीं जानते तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये GPS लगता कहाँ है, OBD, OBD device का काम जो होता है वो क्या होता है। और इस GPS में सबसे बढ़िया खास बात यह है कि दोस्त, इसको ना तो चार्ज करना ज़रूरत है, इसको कुछ नहीं करना, इसको प्लग एंड प्ले करना है और आप अपनी गाड़ी की ट्रैकिंग कर सकते हैं। कुछ नहीं करना, बहुत ही ईजी, बहुत सही तरीके से ये आपकी गाड़ी में काम करने लगेगा। तो चलिए मैं आपको एक हल्का सा इसका डेमो दिखा देता हूँ कि ये आपकी गाड़ी में कहाँ पर फिट होगा। तो चलिए एक चीज़ मैं आपको इधर ये देखिए, और ओबीडी डिवाइस आपकी गाड़ी में हमेशा हमेशा यहाँ की साइड में लगी रहेगी। और देखिए, इसको आप हिडन तो नहीं कर सकते क्योंकि चोर सबसे पहले इसको ही खोलेगा, लेकिन हम इसको आपको बताने का तरीका लगाने का तरीका ज़रूर बता देंगे। तो ये हमने खोल दिया है और एक ओबीडी डिवाइस आपकी ये रही, देखिए, ठीक है। वैसे ये ओबीडी डिवाइस आपकी नीचे लग रही थी पर मैंने बॉक्स खोल दिया है। तो यहाँ पर ये आप देख रहे हैं कनेक्टर, ठीक है, ये कनेक्टर है। चलिए मैं इसको इसको यहीं लगा देता हूँ वापस, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि इसको खोला जाए क्योंकि मुझे गाड़ी खोलने की बहुत जल्दी आता है, मैं एकदम खोल देता हूँ। तो यहाँ पर ये इसका थोड़ा सा मैं दिखा देता हूँ ऊपर करके, अगर आपको तो ये थोड़ा दिख रहा हो तो ये यहाँ पर इसका ये कनेक्टर लगा हुआ है, ठीक है। और इससे ज़्यादा तो नहीं जा पाएगा कैमरा, तो इसके एक काम करते हैं, खोल ही लेते हैं साहब, क्योंकि ये आपको थोड़ा सा दिखाने के लिए मुझे खोलना पड़ेगा। तो ये देखिए, ये है ओबीडी डिवाइस, ठीक है। यहाँ ये ओबीडी डिवाइस होती है और ये होता है इसका ओबीडी डिवाइस को कनेक्ट करने के लिए तरीका। क्या करना है, सीधा सीधा यहाँ पर ये GPS यहाँ पर प्लेस कर देना है और कुछ नहीं करना, प्लग एंड प्ले है और ये सॉकेट में पड़ जाता है। ऐसा नहीं कि ये सॉकेट आपके अलग होगा, यही सॉकेट रहेगा, हर एक गाड़ी में यही सॉकेट रहेगा। अब आपको लग रहा है कि लगेगा नहीं क्योंकि एक हाथ मेरा कैमरा है और एक हाथ में है, लेकिन इसको लगा कर मैं छोड़ता हूँ, दिखा देता हूँ कि कैसे लगता है। तो ये देखिए, ये कनेक्ट हो गया बस, और ये चालू। आपके गाड़ी में कोई दिक्कत नहीं है। इस कंपनी वालों से आप कांटेक्ट कर सकते हैं कि कैसे इसको हम लगा के इंस्टॉल कर सकते हैं। बहुत इजी है, देखिए बहुत इजी लगा हुआ है। बस इसको ये है कि एक बार लग गया भैया, इसको निकालना बड़ा आसान होता है, कोई भी इसकी आपकी गाड़ी से निकाल सकता है। लेकिन भैया ये चीज़ कमाल की है, जरा सी कोई हेडेकबाजी नहीं है, एकदम से आप इसको निकालें, एकदम से आप इसको हटा भी सकते हैं। तो चलिए अब हम इसको निकाल देते हैं वो भी डिवाइस को। तो देखिए ये हमारा जो GPS हमने निकाल लिया है, लगा के भी हमने आपको दिखाया है। तो ये बड़ा कमाल का GPS है, यानी एक तरह से आप इसको गाड़ी की ट्रैकिंग तो आप कर सकते हैं, साथ ही साथ प्लग एंड प्ले है, कोई भी आपको इसमें वायर कट या कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है। और ये GPS आपके बड़े काम आ सकता है। जो नई गाड़ी वाले हैं जिनके पास GPS नहीं होता है, GPS सिस्टम नहीं होता, या तो वो पोर्टेबल ले लें या फिर आप एक काम कर लीजिए, इस तरह का आप GPS ले सकते हैं। अब देखिए थर्ड GPS जो है ये भी सी SEEWORLD वालों की तरफ से आता है, ये भी मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये है SEEWORLD वालों की तरफ से आने वाला एक और GPS। और इस GPS की खास बात यह है कि इस GPS में आप अपनी गाड़ी को बंद भी कर सकते हैं, यानी कहीं भी किसी भी तरीके से अगर आपको गाड़ी की चलती गाड़ी को बंद करना है तो ये वाला GPS आपके बहुत काम आने वाला है दोस्त, क्योंकि इस GPS में गिर गया गिर गया गिर गया, क्योंकि इस GPS में आपको काफ़ी सारे रिले कनेक्शन दिए गए हैं। जैसे कि अभी इसका मैं वायर अंदर रखी है, ये पूरा कनेक्टर आता है इसका, ये सिर्फ ओनली GPS GPS है। तो उसमें आपका रिले को कट करना, गाड़ी को ऑन ऑफ करना, ओवर स्पीडिंग, सारी चीज़ उसमें आपको मॉनिटरिंग हो जाएगी। और बहुत बढ़िया GPS है और छोटा सा डिवाइस है और बहुत ही पोर्टेबल होता है इसको। लेकिन इसके लिए आपको अगर इंजन ऑफ और ऑन ऑफ का फीचर चाहिए होगा तो उसमें आपको वायर को कट करना ही पड़ेगा। विदाउट वायर कटिंग ये आपकी गाड़ी में नहीं लगने वाला, किसी भी तरीके से नहीं लगने वाला, ठीक है। तो ये हमारे पास तीन तरह के GPS हो गए, जिसको जैसी ज़रूरत, यानी अगर आपकी ज़रूरत है कि पोर्टेबल आपको एक एक महीने का बैकअप चाहिए, आप कि भैया हमको अपनी गाड़ी को ट्रैक करना है, कहाँ जा रही है, और और ऐसा नहीं कि एक ही गाड़ी ट्रैक कर सकते हो, किसी भी गाड़ी को ट्रैक कर सकते हो जिसमें ये रखा होगा, उसकी स्पीड बताएगा, वो कितनी स्पीड चल रही है, कहाँ पर उसने रोकी, कितनी बार बंद करी, सब कुछ इसमें ये दिखा देगा, ठीक है। ये हो गया आपका एक मैग्नेट GPS। दूसरा ये होता है रिले कट ऑफ वाला GPS, जिसमें रिले उले को हम बंद कर सकते हैं, यानी आप, आपकी गाड़ी में इंजन ऑन ऑफ का फीचर्स इस GPS के लगाने के बाद आ जाएगा, ठीक है। और ये रहा आपका ओबीडी डिवाइस GPS। तो ये तीन तरह के GPS आपको SEEWORLD वाले की तरफ से मिल जाते हैं। देखिए नीचे उनके नंबर मैं आपको प्लेस कर दूंगा, जो भी नंबर उम्बर है उन पर आप बात कर सकते हैं, कैसे आप ले सकते हैं, कैसे परचेस कर सकते हैं, और जो भी इंक्वायरी होगी आप नीचे डिस्क्रिप्शन में पूछ सकते हैं। और देखिए ये मैं बहुत सारे GPS इस्तेमाल किए हैं, बहुत सारे, तो तरह तरह के GPS आते हैं भैया, हर हर आदमी GPS बेच रहा है, लेकिन सबसे बढ़िया जिसकी सर्विस आपको अच्छी लगे उसी का इस्तेमाल करें। बिना सर्विस वाली ऐसा है कि कोई लोग GPS बेच के रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं हटा लेते, अपना GPS बेच दिया एक बार, बस एक बार उसका रिचार्ज रिचार्ज खत्म हो गया, फिर उसके लिए आपसे ओवर प्राइसिंग मांगते हैं कि भैया ओवर प्राइस दे दीजिए, इतना पैसा दीजिए, वो वाले GPS आप मत लीजिए, ठीक है। आप बिल्कुल भरोसेमंद GPS लीजिए जो आपके पास भरोसेमंद हो, जो भी आपको कंपनी अच्छी लगती है, आप बिल्कुल आप स्वतंत्र हो, कोई सी भी कंपनी से आप GPS ले सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया आपको GPS के बारे में जानकारी। और देखिए GPS कैसे लगाया जाता है, कैसे नहीं लगाया जाता, मैंने बहुत सारी वीडियो में बताया है। अगर आप चाहते हैं कि सेपरेट वीडियो आप एक बना, बना दी जाए कि हाँ आपको पता चल जाए कि GPS कैसे लगाया जाता है, रिले कट ऑफ का फीचर्स कैसे इनेबल किया जाता है, सारा कुछ आपको हम बता देंगे। अगर आप चाहेंगे तो नीचे नीचे कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं। तो मिलते हैं दोस्त नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय जवान जय किसान। एंड देखते रहे हमारी वीडियो और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाएं।